हेलो दोस्तों दोस्तों आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल Trayo Tech में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आपने दो अलग-अलग फ़ोटो को एक साथ कैसे जोड़ सकते हैं। और दोस्तों जो मैं ट्रिक आज आपको बताऊंगा दोस्तों ये सबसे सिंपल ट्रिक बताऊंगा। वैसे आपको यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो देखने को मिल जाएगी, लेकिन दोस्तों अगर उस तरीके से आप करते हो तो थोड़ा ज़्यादा टाइम आपका जाता है। और दोस्तों जो मैं ट्रिक आज आपको बताऊंगा यहाँ आसानी से आप किसी भी दो फोटो को एक साथ जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों सब कुछ जानने के लिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहना। तो चलो दोस्तों देरी न करते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि दोस्तों Tips and tricks की वीडियो हम इस चैनल पर डालते रहते हैं। चलो दोस्तों देरी न करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक को। तो दोस्तों अगर आप दो फोटो को एक साथ जोड़ना चाहते हैं, मर्ज करना चाहते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक फ़ोटो को पीएनजी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। दोस्तों आपको पीएनजी अगर नहीं करना आता तो उसके लिए मैं वीडियो बना रखा हूं, वहां से जाके आप अपने किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों अगर फिर भी आपको जानना है तो चलो मैं दोस्तों आपको बता दे रहा हूँ, आप किसी भी फ़ोटो को पीएनजी में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, वो, वो भी बहुत सिंपल तरीके से। दोस्तों यहाँ पे आपको क्रोम पे चले जाना है और वहाँ पे वेबसाइट है दोस्तों, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। दोस्तों ये वेबसाइट को आपको सिंपली ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप जिस फोटो को पीएनजी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं, तो दोस्तों उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सिंपली मैं सेलेक्ट कर, कर ले रहा हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो मैं ये गैलरी में जाके ये फ़ोटो को मैं यहाँ से सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। ये वाली फ़ोटो मुझे करना है पीएनजी में। दोस्तों मैं इसको सिलेक्ट किया, यहाँ पे अपलोडिंग होगा, अभी थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों। दोस्तों यहाँ सौ परसेंट अपलोडिंग होने के बाद आप उसको पीएनजी में डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये तुरंत बैकग्राउंड रिमूव करके ये वेबसाइट तुरंत आपको फ़ोटो दे देती है। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो, दोस्तों ये देख सकते हो ये मेरा ओरिजिनल फ़ोटो है। दोस्तों ये देखिए बैकग्राउंड रिमूव होके आ चुका है। दोस्तों आपको सिंपली यहाँ डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों ये इमेज डाउनलोड हो जाएगी। तो चलो दोस्तों चलते हैं, अब देखते हैं कैसे हमें दो फोटो को एक साथ ऐड करनी है। तो इसके लिए दोस्तों आपको एक ऐप्स की ज़रूरत पड़ेगी। उस ऐप्स का नाम है pixllap. दोस्तों pixllap लगभग सभी लोग यूज भी करते होंगे। अगर दोस्तों आप नहीं यूज करते हो तो दोस्तों आपको सिंपली चले जाना है प्ले स्टोर पे। दोस्तों प्ले स्टोर पे जाके आपको सिंपली यहाँ पे लिखना है pixllap. दोस्तों यहाँ पे P I X E L L, दोस्तों ये देख सकते हो pixllap, ये सबसे पहला ही, इसको आपको कर लेना है यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल। दोस्तों आप इसका आइकॉन देख सकते हो। दोस्तों मैं इसको इंस्टॉल कर रखा हूँ, ये अपडेट मांग रहा है, मैं बाद में अपडेट कर लूँगा। चलो दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं आपको कैसे दो फोटो को ऐड करना है एक साथ।
तो जैसा कि दोस्तों मैंने खोल लिया है pixllap ऐप अपना। दोस्तों यहाँ पे ऐप्स मैंने खोल लिया है। यहाँ पे दोस्तों आपको साइड में करना है, यहाँ वाइट बैकग्राउंड ले लेना है पहले। दोस्तों इसके बाद इमेज साइज आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जो आपको करना चाहे, जो आपको अच्छा लगे। मैं स्क्वायर में कर ले रहा हूँ दोस्तों, आप भी स्क्वायर में रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ सिंपली जो फोटो आप यहाँ पे जिस जो बैकग्राउंड रखना चाहते हैं पहले वो फ़ोटो आपको सेलेक्ट कर लेनी है दोस्तों, जिसमें बैकग्राउंड है। तो दोस्तों मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ ये फ़ोटो। दोस्तों मैं यहाँ से ये वाली फ़ोटो ले ले रहा हूँ। दोस्तों देख सकते हो ये फ़ोटो आ गई। उसके बाद आपको सिंपली इस पर कर देना है क्लिक। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ये यहाँ पे एक गोल तरह का निशान है, इस पर आपको सिंपली रखना है फिंगर अपनी और इसको कर लेना, बढ़ा लेना है, आपको फ़ोटो बड़ा कर लेना है। दोस्तों ये फ़ोटो मेरा बड़ा हो चुका है। अब दोस्तों देख सकते हो मैं थोड़ा इसको और छोटा कर ले रहा हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली क्या इसको बीच में कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली जो आपने अभी Background remove किया है, वो जो फोटो इसमें ऐड करना चाहते हैं वो फोटो आपको सिंपली उठा लेनी है। यहाँ प्लस वाले आइकॉन पे फिर से करना है क्लिक फ्रॉम गैलरी। गैलरी पे जाके आपको फ़ोटो कर लेनी है सिलेक्ट। दोस्तों मैंने अभी इसी फ़ोटो का Background remove किया था, दोस्तों मैंने इसको कर लिया सिलेक्ट। उसके बाद दोस्तों इसको भी आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। दोस्तों यहीं पे आपको फिंगर रख के इसको छोटा बड़ा कर लेना है। दोस्तों ये देख सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ फ़ोटो कर देना है सिलेक्ट। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इसका एंगल थोड़ा सा घुमा देना है। दोस्तों यहाँ पे एंगल थोड़ा सा आपको इसको घुमा देना है थ्री डी रोटेट में जाके। दोस्तों आप देख सकते हैं ये दो फोटो ऐड हो चुकी है। दोस्तों यहाँ पे अगर आप कुछ लिखना चाहते हो इसमें तो लिख भी सकते हो। दोस्तों मुझे कुछ लिखना नहीं। उसके बाद दोस्तों मैं सेव करने के लिए आपको बता दे रहा हूँ। दोस्तों आपको यहाँ एक दो चौथे नंबर पे जाना है सेव वाले ऑप्शन पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ ट्रांसपेरेंट पे आपको सिंपली कर देना है क्लिक। जब दोस्तों ट्रांसपेरेंट पे आप क्लिक करोगे तो दोस्तों साइड में जो वाइट बैकग्राउंड फ़ोटो के साइड में बचा था वो सब पीएनजी में हो जाएगा, वो रिमूव हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ ऊपर आपको सिंपली करना है क्लिक और दोस्तों यहाँ क्लिक करने के बाद सेव एज इमेज पे आपको सिंपली कर देना है टैप और यहाँ सेव टू गैलरी में कर देना है क्लिक। दोस्तों ये फ़ोटो हमारी सेव हो चुकी है गैलरी में। तो दोस्तों देख लेते हैं फ़ोटो गैलरी में हमारी सेव हुई है कि नहीं। तो जैसा कि दोस्तों हम आ गए हैं गैलरी में। दोस्तों आप देख सकते हो ये फ़ोटो हमारी जो अभी मैंने ऐड किया था तो टू फोटो वो एक साथ ऐड होके गैलरी में सेव हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों ऐसे ही आप बड़े आसानी से किसी भी दो फोटो तीन फोटो को आप एक साथ ऐड कर सकते हो। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चलो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, वंदे मातरम।